नमस्कार, मैं अल्पना, मेरे चैनल प्यारी बिटिया रानी में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए फिर से बनाऊँगी बहुत ही सरल रेसिपी। मीन्स आज हम बनाएँगे केले का सेक, जो कि बहुत ही झटपट बन जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है पीने में ये। और अचानक गर्मियों में आपको कुछ भी समझ में ना आए कि हम ऐसा क्या मेहमान को सर्व करें जो बहुत ही झटपट दो मिनट में बन जाए और पीने में भी टेस्टी लगे। तो फिर चलिए आज हम आपको बनाना बताते हैं बनाना का सेक। और ये ठंडा ठंडा फ्रेंड्स बहुत अच्छा लगता है गर्मियों में और बहुत ही जल्दी बनता है और इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा चीज़ों की आवश्यकता नहीं होगी। घर में ही जो चीज़ें हैं उन्हीं से हम बना लेंगे इसको और बहुत सरल तरीके से बनता है। तो फिर चलिए हमारे किचन में और बनाना शुरू करते हैं बनाने का सेक। तो सेक बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने दो केला लिया है। केले में ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ आपको बड़ा लेना है, छोटा लेना है, जो भी केला आपके पास हो बिल्कुल फ्रेश केला आपको ले लेना है और फिर उसका हम बनाएँगे। तो केला वैसे भी बहुत फ़ायदेमंद होता है, बच्चों के लिए तो बिल्कुल हेल्दी पौष्टिक नाश्ता है। और एक गिलास हमने दूध लिया है। दूध भी आपको ये नहीं है कि फुल क्रीम लेना है या फ्रेश क्रीम लेना है, ऐसा कुछ नहीं है, जो दूध है आप ले सकते हैं। चीनी चार चम्मच, पिस्ता, काजू और ये इलायची का पाउडर, थोड़ा सा बादाम हमने काट लिया है और चार क्यूब्स लगभग बर्फ़ का टुकड़ा हमने लिया है। और ये सारी सामग्री हमने पहले से तैयार कर रखी थी। और ये मिक्सी का जार लेंगे फ्रेंड्स और उसमें इस तरीके से केला को डालेंगे छोटे छोटे पीसेस में कट करके। अगर आप बड़े पीसेस भी कर देंगे तो भी ये बिल्कुल ये बनना तो इसको सेक ही है, ऐसा कुछ नहीं है कि बड़ा काटना है छोटा काटना है। अब इसमें जो हमने दूध लिया था फ्रेंड्स, इस तरीके से दूध को डाल देंगे। और दूध डालने के बाद हम ये चीनी डालेंगे अपने स्वाद अनुसार। वैसे भी केला मीठा होता है तो थोड़ा सा जितना आप कम और ज़्यादा मीठा पसंद करते हो उतना आप कर सकते हैं। थोड़ा सा लाइट मीठा रहेगा, बहुत अच्छा लगेगा। और ये हमने मेवे डाला है और मेवे डालने के बाद जो इलायची का पाउडर था फ्रेंड्स उसे भी डाल देंगे। और ये हम डाल देंगे इसमें बर्फ़ के क्यूब्स। और अगर आपका दूध ठंडा है तो भी आप बना सकते हैं और अगर आपका केला भी ठंडा है आप फ्रिज में रख दें और ठंडा हो जाए तो उसमें हम बर्फ़ कम डालेंगे, क्योंकि बर्फ़ ज़्यादा डालने से क्या होगा, ये बिल्कुल सेक हमारा पतला हो जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखें। और ये देखिए बिल्कुल बन के तैयार हो गया है, बिल्कुल बहुत ही कम टाइम में बना है। बस अब इसे हमें सर्व करना है तो इस तरीके से हम इसको ग्लास में डालेंगे और सर्व करेंगे। जितना आपको बनाना हो, दो लोग तीन लोग, उस हिसाब से मात्रा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसको थोड़ा सा गार्निश करेंगे। ये देखिए हमने केले के छोटे छोटे पीसेस कट कर लिए थे और इसको ऊपर से थोड़ा सा डाल देंगे। तो आप भी बनाइए फ्रेंड्स अपने बच्चों के लिए, परिवार के लिए। बहुत ही झटपट, बिल्कुल ठंडा ठंडा, बहुत टेस्टी लगता है। और गर्मियों में तो स्पेशली सबको बहुत पसंद आता है और झटपट बन भी जाता है। तो ये देखिए थोड़ा सा इलायची पाउडर डालेंगे और ड्राई फ्रूट्स डाल के इसको हम सर्व करेंगे। तो हम आपको इसी तरह से छोटी छोटी चीज़ें बनाना बता बताते हैं, जो बहुत ही झटपट और आसानी से बन जाए और घर में आप बना सकते हैं। ये देखिए, इसको हम गार्निश कर देंगे। तो बने रहिए, देखते रहिए। इसी तरीके से आप पपीते का सेक बना सकते हैं, तो हम उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम किसी नए रेसिपी के साथ। हमारा चैनल देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।